नमस्कार, स्वागत आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल पर। और आज कक्षा 10 के लिए हिंदी विषय में कार्यपत्रक आया हुआ है। कार्यपत्रक संख्या है 36 और इसमें आपके लिए जो पिछले कार्यपत्रक में दिया गया था राम लक्ष्मण परशुराम संवाद, उसी में आगे की आगे बढ़ते हुए एक अन्य एक कार्यपत्रक दिया गया है। इस संवाद को आगे बढ़ाते हुए एक और कार्यपत्रक है, तो चलिए देखते हैं इसमें क्या है। इसमें एक दस दो हज़ार इक्कीस के लिए यह कार्यपत्रक है, तो देखते इसमें पढ़ते हैं। प्यारे बच्चों, पिछली बार की तरह आज हम हिंदी साहित्य के महान संत तुलसीदास जी द्वारा रचित महान ग्रंथ रामचरितमानस के राम लक्ष्मण परशुराम संवाद से ली गई चौपाइयों और दोहों का विधिवत अध्ययन करते हैं। तो ये जो चौ चौपाइयाँ हैं ये तुलसीदास द्वारा रचित हैं और ये ली गई है रामचरितमानस से, जहाँ पर राम लक्ष्मण और परशुराम के मध्य ये संवाद होता है। और यह संवाद तब होता है जब श्री रामचंद्र जी सीता स्वयंवर में गए होते हैं अपने भाई छोटे भाई लक्ष्मण जी के साथ, और वहाँ पर वे शिव जी के धनुष को तोड़ देते हैं। उसके बाद शिव धनुष टूटते ही वहाँ पर परशुराम जी आ जाते हैं और एकदम क्रोधित होते हैं। तो उस समय पर उनके बीच संवाद होता है, उसके बारे में यहाँ पर दिया गया है। तो आइए देख पढ़ते हैं। तो यहाँ पर लिखा है कि सो सो बिलगाव बिहाड़ बिहाड़ समाजा, नत मारे जय है सब राजा। सुनि मुनि बचन लखन मुस्काने, बोली परसु धरही अवमाने। बहु बहु धनुहि तोरी लड़काई, कबहु न असि रिस कीन्ही गोसाई। एहि धनु पर ममता के हेतु, सुनि रिसाय कर भृगुकुल केतु। यहाँ पर ये लिखा गया है, अवधी भाषा में ये चौपाई है। आइए देखते हैं इसमें अपरिचित शब्द कौन कौन से हैं जो कि पहली बार आपके समक्ष आ रहे हैं, जिन्हें आपने पहले नहीं देखा होगा। तो वो शब्द हैं बिलगाओ। बिलगाओ का मतलब होता है अलग अलग, अलग करना। उसके बाद है बचन। बचन का मतलब है बातें। कबहू, कबहू का अर्थ है कभी भी। गोसाई का मतलब गोस्वामी।
के ही मतलब किस, सुनी मतलब सुनकर, अवमाने मतलब अनादर, रिस का मतलब नाराज़गी, यही का मतलब इस, और भृगुकुल केतु का मतलब हो गया भृगुकुल के ध्वज। तो आइए देखते हैं इसका भावार्थ देखते हैं, क्या अर्थ है इस चौपाई का। तो यहाँ पर कहा गया है कि राम की बात, बातों को सुनकर परशुराम अत्यंत क्रोधित होकर कह रहे थे कि जो शत्रु के काम करता है उससे तो लड़ाई ही होती है। शिव धनुष को तोड़ने वाला सहस्रबाहु के समान ही मेरा शत्रु है। आगे परशुराम जी आगे बोले, इसलिए उस व्यक्ति को इस सभा समाज के से अलग कर दो, अन्यथा सभी राजा मेरे क्रोध के कारण मारे जाएँगे। यहाँ पर मारे जाएँगे होगा, ये ये मेरे जाएँगे लिखा हुआ है, तो सही कर लेना। परशुराम मुनि के वचन को सुनकर, यानी कि परशुराम जी के वचन को सुनकर लक्ष्मण मुस्कुराते हुए परशुराम जी का अपमान करते हुए बोले, हमने बचपन में बहुत सारी धनुहियाँ तोड़ी, तब आपने कभी क्रोध नहीं किया। ठीक है, यहाँ पर इसका अर्थ है, ये यहाँ पर टैब लिखा हुआ है, तो ये टैब नहीं है, यह तब आपने कभी क्रोध नहीं किया। इस धनुष पर इतना, इतनी ममता किस लिए? यह सुनकर भृगुकुल की ध्वजा के समान परशुराम जी और अधिक क्रोधित हो गए। तो यहाँ पर क्या कहा गया है कि जब परशुराम जी क्रोधित होकर बोलते हैं कि उस व्यक्ति को अलग कर दो जिसने यह धनुष तोड़ा है इस सभा से, समाज से, और वहां पर सभा होती है कई राजाओं की, क्योंकि जो राजा वहां पर सीता माता की जो स्वयंवर में वहां पर हिस्सा लेने आए थे, भाग लेने वहां पर पहुंचे थे, वे सभी वहां बैठे हुए थे। तो इसलिए वे कह रहे थे कि इस समाज से उसे अलग कर दीजिए, नहीं तो मेरे क्रोध से सभी मारे जाएंगे। जितने भी यहाँ पर राजा बैठे हैं सभी राजा मारे जाएंगे। तो लक्ष्मण जी उन्हें चिढ़ाते हुए कहते हैं कि हमने तो बचपन में कई सारे धनुष तोड़े हैं, ठीक है, छोटे मोटे कई सारे धनुष तोड़े हैं, तब आपने कभी क्रोध नहीं किया। इस धनुष में इतनी ममता क्यों है, इतनी ममता किस लिए? तो इस यह सुनकर क्या होता है, परशुराम जी और क्रोधित हो जाते हैं और भृगुकुल की जो ध्वजा होती है उसकी तरह तन जाते हैं एकदम।
तो इसका भावार्थ ये है। आगे बढ़ते हुए इसमें प्रश्नों के प्रश्न पढ़ते हैं और उनका उत्तर देने का प्रयास करते हैं। तो प्रश्न नंबर एक है कि परशुराम ने किस व्यक्ति को सभा से अलग करने को कहा? तो परशुराम जी ने किसको कहा था? इसका सही उत्तर होगा धनुष तोड़ने वाले को। प्रश्न नंबर दो है, किसने कहा बचपन में हमने बहुत सी धनुइयां तोड़ी है? तो यहाँ पर कौन कहता है? लक्ष्मण कहते हैं। अगला प्रश्न नंबर तीन है कि क्रोध का विलोम शब्द बताइए। तो यहाँ पर विलोम शब्द पूछा गया है। क्रोध का विलोम यानी कि उल्टा, ये होगा प्रेम। अगला प्रश्न नंबर चार, सुनी मुनि बचन लखन मुस्काने में कौन सा अलंकार है? तो यहाँ पर अलंकार पूछा गया है और इसमें अलंकार कौन सा है? तो इसमें अलंकार होगा अनुप्रास अलंकार। और अलंकारों की वीडियो आपको इसी चैनल के माध्यम से आपको मिल जाएंगी। सभी अलंकार अलग-अलग वीडियो के माध्यम से मैंने समझाए हुए हैं। सभी की वीडियो आपको यहीं मिल जाएगी, तो एक बार उन्हें ज़रूर देख लें ताकि आप सभी को यह, आप सभी यह जान पाएंगे कि अलंकार क्या होते हैं, उनकी क्या-क्या, किस अलंकार की क्या परिभाषा है और उसके उदाहरण भी मैंने दिए हैं, तो एक बार उन्हें ज़रूर देख लें। अंत में आपके लिए गतिविधि है जो आपको स्वयं करनी है, तो गतिविधि पढ़ते हैं। आप अपने दैनिक जीवन में भी कविता या गीत आदि सुनते होंगे जिनमें आपको तुकबंदी दिखती होगी। ठीक है, तुकबंदी दिखती होगी। ऐसी ही तुकबंदी से कोई आठ पंक्तियों की कविता लिखिए। तो ये आठ पंक्तियों की कविता आपको करनी है। तुकबंदी के माध्यम से जोड़ जोड़ कर शब्दों को एक कविता लिखनी है, तो इसे जरूर कीजिएगा। तो ये था आपका आज का कार्यपत्रक, कार्यपत्रक संख्या छत्तीस, और इसको हमने पढ़ा। इसके जो अपरिचित शब्द थे इसमें वे सभी पढ़े, इसके भावार्थ को समझा और साथ ही साथ हमने इसके प्रश्नों के उत्तर दी, उत्तर दिए। अब अंत में एक महत्वपूर्ण सूचना कि नियमित रूप से अपने हाथों को साबुन और पानी से धोएं। ये किस लिए? कोरोना महामारी से बचाव के लिए। तो प्यारे बच्चों, ये था आपके लिए आज का वीडियो। सभी बच्चे इस वीडियो को देखकर इसमें दिए गए प्रश्नों के उत्तर अपनी कॉपी में ज़रूर लिखें और इस वीडियो को अपने सभी मित्रों के साथ शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। साथ ही साथ जिन बच्चों ने इस चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है वे इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। तो मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।